नमस्कार दोस्तों, मैं पप्पू सर आपके अपने यूट्यूब चैनल PS Tricky Classes में स्वागत है। दोस्तों अभी का ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है, खुशखबरी निकल के आ रही है, बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं, इस वीडियो में BTSC JE new vacancy के बारे में बात करने वाले हैं। विभाग की तरफ से क्या अपडेट निकल के आई है, आखिर BTSC JE की न्यू वैकेंसी कब आएगी और कितने पदों पर यह वैकेंसी निकल के आ रही है, साथ ही साथ पुराने वैकेंसी कब क्लियर होगा और पटना हाईकोर्ट की तरफ से BTSC JE new vacancy के रिगार्डिंग, पुराने वैकेंसी के रिगार्डिंग जो भी अपडेट निकल के आई है पटना हाईकोर्ट से, इस वीडियो में सारी जानकारी वन बाय वन करके डिटेल्स में बात करने वाले हैं। इसलिए यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो बिहार में BTSC JE की न्यू वैकेंसी आने का इंतजार कर रहे हैं, साथ ही साथ पुराने वैकेंसी क्लियर होने का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में सारी जानकारी वन बाय वन करके डिटेल्स में बात करने वाले हैं। इससे पहले हमारे चैनल पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन करिएगा डेली बेसिस ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहिए। चलिए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सारी जानकारी वन बाय वन करके इस वीडियो में बता रहे हैं जो पटना हाईकोर्ट की तरफ से BTSC JE new vacancy और पुराने वैकेंसी के बारे में अपडेट निकल के आई है। आप लोग वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले देख लीजिए दोस्तों, हाईकोर्ट ने कहा चार माह में करें नियुक्ति, छः हज़ार तीन सौ उन्यासी जूनियर इंजीनियर होंगे बहाल, नया विज्ञापन निकलेगा। ये भी हम आपको बताने वाले हैं, देख लीजिए। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में जूनियर इंजीनियर की बहाली का रास्ता साफ हो गया है। हाईकोर्ट ने चार महीने में नए सिरे से विज्ञापन प्रकाशित कर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया। इसके पहले अपर महाधिवक्ता अंजनी कुमार ने कोर्ट को बताया कि जूनियर इंजीनियर के छः हज़ार तीन सौ उन्यासी पदों पर बहाली के लिए नए सिरे से विज्ञापन निकाला जाएगा। उन्होंने कहा कि पहले के विज्ञापन को वापस लेकर नए नियम के तहत बहाली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इस पर कोर्ट ने अजय कुमार भारती की याचिका को निष्पादित कर दिया। मामले की न्यायमूर्ति पीवी भजंत्री और अरुण कुमार झा की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई की। कोर्ट ने कहा है कि इस बीच जिन अभ्यर्थियों की उम्र सीमा खत्म हो गई होगी उनको ढील दी जाएगी। जूनियर इंजीनियर की बहाली के लिए 2015-2017 में जो अर्हताएं रखी गई थी उसे इस याचिका में चुनौती दी गई थी। देखिए, मतलब 2015 और 17 में जो नियमावली था, हर चीज़ था, जो अर्हता जो है लागू किया गया था उसको ही चुनौती दिया गया था और ये देखिए क्लियर हो गया है। और पटना हाई कोर्ट इसको बोल दिया है चार महीना अंदर नए सिरे से वैकेंसी जारी करने के लिए और इसको क्लियर करने के लिए। चलिए एक और चीज़ हम आपको बताते हैं। उसके बाद देख लीजिए लोगों के द्वारा जो है अपना मांग जो है जारी है, हर चीज़ है। देखिए allow BTech in Bihar JE, ठीक है, बिहार जेई के जो BTSC JE के वैकेंसी निकल के आई है उसमें जो है बीटेक के अलाउ करने के लिए बोल रहे हैं, सभी लोग जो है अपनी मांग कर रहे हैं, ठीक है। और ये हम आपको बता रहे हैं कब का है सो भी बता रहे हैं।
देखिए दो दिन पहले इसको जो है देख लीजिए, यहाँ पे दो दिन पहले पोस्ट किया गया, यहाँ पर लिखा हुआ है BTSC JE का विज्ञापन 2019 में आया और आज तक बहाली पूर्ण नहीं हुआ, जबकि मेरिट बेसिस पर सिलेक्शन करना था। उसके बाद सरकार ने कुछ जगह गड़बड़ी कर दी है, बीटेक छात्र को जेई पद पर अलाउ नहीं किया है, एग्जाम लेने का कोई प्रावधान नहीं था। उसके बाद इसी कारण से आज कोर्ट का हवा खा रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए आपके सामने में जो है ये दोनों पोस्ट किया गया है, आपके सामने में देख लीजिए, देख रहे हैं दो दिन पहले इसको अपडेट किया गया, हर चीज़ किया गया, कोई पहले का नहीं है, दो दिन पहले ही जो है इसको जो है ट्विटर पे अपडेट किया गया, हर चीज़ किया गया है स्टूडेंट के द्वारा, हर चीज़ और इन लोग को मांग है। और आपको भी पता होना चाहिए ये बहाली के चार साल प्लस हो चुकी है और अभी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, क्योंकि इसमें जो है देख लीजिए पटना हाई कोर्ट स्पष्ट रूप से कहा था इसको जो है खारिज करके हर चीज़ करके नए सिरे से चार महीना के अंदर वैकेंसी क्लियर करने के लिए, स्टूडेंट नहीं माना और सुप्रीम कोर्ट चला गया, जिसका खामियाजा स्टूडेंट भुगत रहा है, चार चार साल प्लस हो गया और अभी तक वैकेंसी क्लियर नहीं हुआ। अगर नए सिरे से अगर जो है सुप्रीम कोर्ट नहीं जाता और नए सिरे से अगर विभाग वैकेंसी जारी करके फिर से जो है क्लियर करता तो अभी हो जाता। तो ये स्थिति अभी बना हुआ है, ठीक है। तो स्टूडेंट द्वारा देख लीजिए बार बार जो है मैं अपनी मांग को रखा जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। तीन महीना चार महीना पर एक सुनवाई होती है, वो भी सुनवाई पूरा नहीं हो पाती है, क्योंकि 2023 में ही सुप्रीम कोर्ट में केस चला गया और 2023 से लेकर अभी तक लगभग तीन या चार सुनवाई हुआ है और वो भी सुनवाई पूरा नहीं हो पाया। अभी आठ मई को दिया है सुनवाई डेट, अब आठ मई के देखिए क्या होता है, हर चीज़ होता है, उसके बाद ही आपको कुछ कहा जा सकता है। तो अभी जो अपडेट आया है यही अपडेट हम आपके भी शेयर किया है, होप कि आप लोग समझ गए होंगे। तो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन पर शेयर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। जैसे ही BTSC JE new vacancy और पुराने वैकेंसी के रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएगा वीडियो बनाएंगे, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। Thank you.